भगवान कहते हैं कि कर्म पर तेरा अधिकार है। इस संसार में, इस पृथ्वी लोक में जो आप कर्म करते हैं उस पर तुम्हारा अधिकार है। आप अच्छे कर्म करते हैं या बुरे कर्म करते हैं, इसकी स्वतंत्रता आपको परमात्मा ने दे रखी है। आप उसके लिए परतंत्र नहीं हैं, गुलाम नहीं हैं। आप अपनी इच्छा से अच्छाई करते हैं और अपनी इच्छा से बुराई करते हैं। हम बहाना मार देते हैं कि दूसरे के दबाव में आके हमने किया, परंतु किया तो हमने ही। तो कर्म करने में स्वतंत्रता भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि आपको दी गई है, तो कर्म में आपका अधिकार है। परंतु जो कर्म कर दिया उसका जो फल मिलना है वो व्यक्ति से नहीं, समष्टि से आता है, यानी परमात्मा से आता है। आप अगर बिल्डिंग की छत से छलांग लगा दें तो ये कर्म आपका हुआ, परंतु जब नीचे गिरेंगे कितनी चोट लगेगी, ये फल ये परमात्मा के हाथ में है। आप बचेंगे या नहीं बचेंगे। तो कर्म आप कर देते हैं और जो फल है वो परमात्मा ही देते हैं। ये इस संसार का नियम है। तो कर्म पर अधिकार, परंतु फल पर अधिकार नहीं है। तो भगवान यहाँ कहते हैं इसलिए कर्म करो, कर्म करना आवश्यक है। कोई भी प्राणी इस संसार का कर्म के बिना नहीं रह सकता। तो कर्म करो और निश्चित फल का आग्रह मत करो कि यही चाहिए, क्योंकि जो आपके कर्म है उसका जो फल मिलना चाहिए वो परमात्मा डिसाइड करते हैं। व्यक्ति को तो लगता है कि उसने बहुत अच्छा काम किया है, परंतु जो फल देना है वो तो परमात्मा देखता है। एक स्टूडेंट को लगता है उसने बहुत अच्छा एग्जाम में पेपर अटेंड किया है, परंतु टीचर देखता है कि कितनी त्रुटियां हैं, कितनी स्पेलिंग मिस्टेक की हुई है या कैलकुलेशन में कहाँ गड़बड़ है। तो टीचर को पता है, वो देखकर फिर रिजल्ट देता है। तो परमात्मा भी रिजल्ट देगा। तो निश्चित फल का आग्रह मत कीजिए। और भगवान कहते हैं कि तुम कर्म करो, कर्म फल की इच्छा का त्याग करो, अटैचमेंट का त्याग करो, परंतु इसका अर्थ यह नहीं कि कर्म करो ही मत। लोग सोचते हैं कि कर्म फल की इच्छा का त्याग मतलब कर्म करना ही नहीं है। ये तमोगुणी वृत्ति है।
कर्म फल की इच्छा का त्याग मतलब होता है कर्म करना, आनंद के साथ करना। इसका मतलब ये नहीं होता कि आप कर्म ही छोड़ बैठे। जब हम आसक्ति पालते हैं तो चिंता, भय और मन में मोह उत्पन्न होता है उस चीज़ का, पता नहीं होगा कि नहीं होगा। भगवान मनुष्य के लिए यह उदाहरण पेश करते हैं कि तुम भयों से मुक्त हो सकते हो और दैविक आनंद को प्राप्त कर सकते हो जब तुम आसक्ति छोड़ते हो, कर्मफल की इच्छा छोड़ते हो। क्योंकि इच्छा करने से चिंता भय होगी कि पता नहीं पहुंचेंगे नहीं पहुंचेंगे। और जब आनंद के साथ करते हैं तो दैवी आनंद अपने आप बरसता है। चारों ओर परमात्मा का आनंद है, उस आनंद को भोगिए। कर्मों को आनंद के साथ कीजिए, चिंता और भय में मत पड़िए। इस चिंता और भय में पड़कर मनुष्य अपना सर्वनाश करता है। ईश्वरार्पण बुद्धि हो, प्रभु के प्रति अर्पित, जो किया प्रभु को अर्पित, और निष्काम कर्म कीजिए, तब अंतःकरण शुद्ध होगा और आप ध्यान के लिए तैयार होंगे। उससे पहले ध्यान के लिए आप तैयार नहीं हो सकते, क्योंकि अंतःकरण शुद्ध नहीं होता। तो अंतःकरण की शुद्धि के लिए निष्काम कर्म कीजिए और साथ ही साथ प्रभु को अर्पित कीजिए। जो भी मिल रहा है भाव कीजिए। कृष्णार्पण मस्तु, ब्रह्मार्पण मस्तु, प्रभु को सब कुछ अर्पण है, ये भावना मन में आए। जब व्यक्ति भय से ग्रस्त होता है, ज़्यादा इच्छाओं में टेंशन पालता है, तो क्या होता है फिर उसके बाद जो कर्म में ऊर्जा लगनी चाहिए वो ऊर्जा उसकी लग नहीं पाती, ऊर्जा बिखरने लग जाती है और ऐसा भयग्रस्त मन लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर सकता। और आधे अधूरे मन से तो कभी प्रयत्न करना भी नहीं चाहिए। इसलिए भगवान ने पहले के श्लोकों में बोला है कि व्यवसायात्मिका बुद्धि यानी प्रयत्नपरक बुद्धि वह है जो एकाग्रचित है, एक लक्ष्य की ओर चलती है, पूरी ऊर्जा लगाती है। ऐसा ही व्यक्ति कर्मयोग कर सकता है। कर्मयोग वही कर पाएगा जो लक्ष्य के प्रति केंद्रित होगा, एक चीज को लेकर मेहनत करेगा, उस पे अपनी ऊर्जा लगाएगा। और जो असंख्य इच्छाएं रखेंगे वो कभी सफल नहीं होते। इसलिए जो बच्चे पढ़ाई करते हैं उनको कहा जाता है कि बेटा अपनी पढ़ाई पर ही ध्यान दो, ज़्यादा फैशन की तरफ जो बच्चे ज़्यादा जाते हैं, फिर पढ़ाई की तरफ मन नहीं लग पाता, क्योंकि दस चीज़ें इकट्ठी करेंगे तो मन की ऊर्जा बिखरेगी। तो अपनी ऊर्जा को केंद्रित करें और भविष्य के बारे में अनर्थकारी विचार न पैदा करें, इससे मन दुखी होगा। जो वर्तमान है वही भविष्य बनता है। आज जो आप कर रहे हैं वही आपका भविष्य बनेगा। तो प्रेजेंट में आप क्या हैं उसे देखिए, प्रेजेंट सिचुएशन क्या है, क्या वर्तमान में आप अच्छे कर्म कर रहे हैं, क्या आप अपनी पढ़ाई पर ध्यान दे रहे हैं, क्या आप अपने बिजनेस पे ध्यान दे रहे हैं, क्या आप अपनी कला को निखारने पर ध्यान दे रहे हैं। यदि आप ऊर्जा लगा रहे हैं कर्म पर तो फल अच्छा मिलेगा, परंतु यदि ऊर्जा आपने सिर्फ कल्पनाओं में लगा दी तो फल नहीं मिलता। तो मनुष्य का क्या हाल है, फल पहले चाहिए, बैठे बिठाए सब कुछ मिल जाए, पका पकाया सब हाथ में आ जाए, मेहनत ना करनी पड़े। तो यह ब्रह्मांड के नियम के खिलाफ है। नियम कहता है कर्म करोगे तो फल मिलेगा, और चिंता और कल्पनाओं में ऊर्जा वेस्ट कर दोगे तो फिर फल वैसा नहीं प्राप्त होगा। जैसे बैलगाड़ी में बैल जुते हों, लोग उल्टा करें कि बैल आगे ना करके गाड़ी को लगा दें, यानी फल को पहले लगा दें और कर्म बाद में, ऐसा नहीं होगा। फल पहले कभी नहीं मिलता, चीज़ें पहले नहीं मिलती, पहले मेहनत करनी पड़ती है, और जो मेहनत करता है उसी को फल भी मिलता है। जितना फलाकांक्षा से भरा मन होगा उतना कर्महीन भी होता है। ज़्यादा सोचने वाले बैठे ही रहते हैं, उठकर काम नहीं करते। और जो कर्मशील होगा वो थोड़ी देर प्लान बनाएगा और उसके बाद काम में जुट जाएगा। दस बार संकल्प विकल्प नहीं करता, फिर नहीं सोचता सही गलत, क्योंकि सही गलत वो पहले सोच चुका है, लक्ष्य पहले ही चुन चुका है, बस फिर उस लक्ष्य की तरफ चल पड़ता है। आगे जो होगा वो परमात्मा देखेंगे। तो जो जितनी कल्पना करेगा, जितनी अटैचमेंट फल की तरफ रखेगा, फल को जितना ज़्यादा पाना चाहेगा, उतना कर्महीन हो जाएगा, क्योंकि कल्पनाओं में फंस जाएगा, या तो चिंता करेगा या उसको सोच सोच के आनंद मना रहा होगा, कर्म नहीं करता। उतना कर्म कम होगा तो पूर्ण कर्मी हंड्रेड परसेंट ऊर्जा लगाता है। और जितनी फलाकांक्षा से भरा मन, उतना कम फल भी मिलता है। यानी आपने सोचा फर्स्ट आएंगे और ज़्यादा समय फिफ्टी परसेंट ऊर्जा कल्पना में लगा दी तो फर्स्ट क्या, आप टेंथ पोजीशन पे भी नहीं आएंगे।
जितना कम उसके बारे में सोचेंगे उतना ज़्यादा पढ़ेंगे, मेहनत करेंगे और उतने चांसेस ब्राइट होंगे कि आप यूनिवर्सिटी टॉप कर जाएं। तो मेहनत जो करता है, ऊर्जा लगाता है लक्ष्य को केंद्रित करके, वह तो पा भी लेता है। जो निष्काम कर्मी होगा, लक्ष्य बनाकर चल पड़ता है, वो अटैचमेंट नहीं रखता फल से, फल तो मिल ही जाएगा। कई लोग कुर्सी के लिए पागल होते हैं, परंतु कुछ लोग अपने व्यक्तित्व को ऐसा बनाते हैं कि कुर्सी यानी वो पद शोभायमान होता है उस व्यक्ति के आने से। तो निष्काम कर्मी ऐसा होता है कि उसे कोई चीज़ सर्टिफिकेट नहीं चाहिए, वो इतना ऊंचा उठ जाता है कि सब लोग उससे एग्जाम्पल लेने लगते हैं। एक कलाकार जब कला में डूबता है तो इतना ऊंचा उठ जाता है अपनी संगीत कला में कि कोई उस तक छू नहीं पाता, क्योंकि वो किसी कंपटीशन में नहीं है कि मुझे फर्स्ट आना है या सेकंड आना है या इतना धन चाहिए। जब वह कला में डूबता है तो निखरता है, फिर धन तो आ ही जाएगा, प्रसिद्धि आ ही जाएगी, लेकिन कला में डूबना पहले पड़ता है। यदि कला में नहीं डूबे तो ना धन मिलेगा ना प्रतिष्ठा। और जो भगवान पर छोड़कर अपने कर्म को अच्छे से करता है, याद रखिए, ब्रह्मांड भी, भगवान भी, परमात्मा भी उस व्यक्ति की चिंता करता है। जो श्रद्धा से भरा है उसकी चिंता परमात्मा करेंगे, और जो अश्रद्धालु है, जो अपने ऊपर ही सब ले लेता है, उसको उसका फल भी नहीं प्राप्त होता। इसलिए निष्काम कर्मी के सब काम सफल होते हैं और सकाम कर्मी जो है वो असफलता को ही प्राप्त करता है। वो हर समय इच्छाओं के जाल में फंसते हुए और आगे और आगे ऐसे भागता ही चला जाता है और कभी संतुष्ट नहीं होता। आत्मन एवात्मना तुष्टा, अपनी आत्मा में जो संतुष्ट रहेगा वही योगी होगा, वही आनंद में होगा, वही जिंदगी में सब कुछ प्राप्त कर सकता है। इसे योगी बनिए, फल की इच्छा न करें, कर्म करें और कर्मों को इतना अच्छा करें कि आप उदाहरण बन सकें बाकी लोगों के लिए कि काम कोई करता है तो ऐसे करता है और ऐसे ही काम को करना चाहिए।